तो आज जो हम लोगों का टॉपिक है उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि सूट कैसे फाइल किया जाता है या Institution of Suits क्या होता है। तो हम लोग अब डिस्कस करेंगे Institution of Suits. तो केस कैसे फाइल किया जाता है, यहाँ पर सबसे पहला टर्म आ रहा है सूट। तो याद कीजिए सूट, इसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि सूट होता क्या है। Basically what is the meaning of the term suit. Suit के बारे में मैंने आपसे पहले बता रखा है कि सूट क्या होता है, ठीक है। तो देखिए अब ये जो टॉपिक है Institution of Suits, अब थोड़ा मैंने कहा हार्डकोर टेक्निकल है तो थोड़ा टेक्निकल पार्ट समझिए इसका। Institution of Suits, इसका मतलब ये हो गया कि सर Institution of Suits से रिलेटेड प्रोविजन CPC के सेक्शंस के अंदर या तो इसके ऑर्डर के अंदर दिए गए होंगे, ठीक है। तो सेक्शन या ऑर्डर के अंदर अगर दिया गया है तो किस सेक्शन के अंदर है और किस ऑर्डर के तहत आता है, वो पार्ट हम लोग यहाँ पर नोट जरूर करेंगे। तो Institution of Suits जब आप पढ़ोगे तो इसमें आपको सेक्शन लगता है सेक्शन 26, सेक्शन 26 से लेकर के सेक्शन 35 बी तक, 35 बी तक ये Institution of Suits का मामला बनता है। इसके साथ ही साथ आप देखोगे तो ऑर्डर 1 से लेकर के ऑर्डर 20 ये आपका टेक्निकल पार्ट है, ये आपको याद रखना चाहिए। ऑर्डर 1 से लेकर के ऑर्डर 20, तो ऑर्डर 1 से लेकर ऑर्डर 20 ये फर्स्ट शेड्यूल के अंदर मिलता है और वो सेक्शन के अंदर मिलता है। याद रखिएगा मेन चीज़ यही है, हम लोग अक्सर ये चीज़ ध्यान नहीं देते हैं कि शेड्यूल, शेड्यूल के अंदर ऑर्डर है और यहाँ पर ये मेन में सेक्शन है। सो now section 26 से लेके 35 बी तक, ऑर्डर 1 से लेकर के ऑर्डर 20 तक ये पूरा का पूरा मामला Institution of Suits का है। अब इसको समझते हैं आराम से कि सूट क्या होता है, ठीक है। प्रोविजन समझ में आ गया। अब समझिए टेक्निकल पार्ट के बाद थोड़ा सा सूट का मीनिंग। देखिए सूट शब्द का मतलब क्या है, तो अगर फिर मैं टेक्निकल सेंस में बात करूं, प्योर टेक्निकल सेंस में, the term suit is not defined in the CPC. So in technical sense आप कह सकते हैं technically the term suit is not defined या हैज not been defined करिए, हैज not been defined. तो the term suit has not been defined in the CPC. CPC में कहीं भी सूट टर्म को डिफाइन किया ही नहीं गया है। तो सूट होता क्या है? देखिए सूट शब्द का मतलब अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बहुत सिंपल तरीके में तब बताया था कि सूट जो होता, सूट कुछ नहीं होता है, suit is a civil proceeding.
याद रखिएगा, suit is a civil proceeding. Suit क्या है? सूट कुछ नहीं होता, सूट एक सिविल प्रोसीडिंग होता है। तो सूट जो सिविल प्रोसीडिंग होता है ये कैसे पैदा होता है ये भी मैंने बताया था। That that time instituted, instituted by the presentation of a plaint, by the presentation of a plaint. तो मामला बहुत शॉर्टकट में याद रखने का है, तो आप याद रखिए suit is nothing but suit is a civil proceeding, ठीक, ठीक है। सूट का मतलब होता है सिविल प्रोसीडिंग। नाउ अब थोड़ा अगर डिटेल में समझिएगा तो सूट क्या हो सकता है। ये सिविल प्रोसीडिंग तो है, लेकिन इसके अलावा सूट क्या होता है, what is the meaning of the term suit. तो सूट शब्द का जो सीधा सीधा मतलब होता है, जैसे हमने यहाँ पर बोला सिविल प्रोसीडिंग, तो सिविल प्रोसीडिंग के अंदर क्या होगा, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि any proceeding, any proceeding by one person, any proceeding by one person और persons, any proceeding by one person और persons against another, against another. तो ये यहाँ से यहाँ तक का मामला है। और अदर्स, अनदर और अदर्स में फर्क है, ठीक है। इन अ कोर्ट, सूट का मतलब अगर आप इसको समझेंगे तो यहाँ से समझिए, पहले बोल दिया कि suit is nothing but it is a civil proceeding, ठीक है। तो सिविल प्रोसीडिंग है तो सिविल प्रोसीडिंग में क्या होता है, any proceeding by one person और persons against one another, one pro, any proceeding by one person और पर्सन्स अगेंस्ट अनदर और अदर। कहाँ होगा ये प्रोसीडिंग, तो कहते हैं इन अ कोर्ट होता है ये प्रोसीडिंग, ठीक है, इन ए कोर्ट होता है। तो इसमें क्या होता है, इन ए कोर्ट होता है तो क्या होता है, तो इसमें और चीज़ जानिए कि जो प्लेंटिफ होता है उसको रेमेडी चाहिए, जो डिफेंडेंट होता है उसको उससे पैसा लेना है। यानी कि plaintiff, so wherein, wherein the plaintiff, wherein the plaintiff pursues, wherein the plaintiff pursues, pursues the remedy, wherein the plaintiff pursues the remedy. क्या रेमेडी चाहिए वो अपना देखेगा, उसको रिकवरी चाहिए कि पोजीशन चाहिए कि टाइटल चाहिए कि ओनरशिप चाहिए कि ब्रीच का कॉम्पनसेशन चाहिए कि डैमेजेज चाहिए, क्या चाहिए वो प्लेंटिफ का काम है, वो आपका काम नहीं है। वो लिख के देगा, आप देखो कि उस सेक्शन के अंदर वो चीज़ प्रोवाइड कराई जा सकती है कि नहीं। अगर प्रोवाइड कराई जा सकती है तो अच्छी चीज़ है, नहीं प्रोवाइड कराई सकती तो रिजेक्टेड।
अगर उस सेक्शन के अंदर वो चीज़ प्रोवाइड कराई जा सकती है तो आप देंगे, प्रोवाइडेड उसमें भी कंडीशन क्या लगेगा, एविडेंस अगर वो लेके आता है तब। So any proceeding by one person और persons against another और others in a court wherein the plaintiff pursues the remedy. तो प्लेंटिफ क्या करता है, रेमेडी को परस्यू करता है। तो सिंपल है, इसको भी देखिए शॉर्टकट करके डायग्राम में भी बताऊंगा तो याद हो जाएगा। प्लेंटिफ परस्यूज द रेमेडी। आगे कौन सी रेमेडी, तो जो लॉ अफोर्ड कर सकता है, which the law affords for any injury. भैया जो कानून के तहत होगा वही ना, हर चीज तो नहीं ना। फॉर एनी इंजरी और the enforcement of a right, और the enforcement of a right whether at law और एट इक्विटी। तो अब इसको भी आप चाहें तो डायग्राम में ब्रेक करके लिख सकते हैं। तो अब देखिए अगर इसको याद रखना है एकदम एक बार में तो बहुत सिंपल है। सूट का मतलब होता है civil proceeding, civil proceeding presented by, civil proceeding presented of a plaint, civil proceeding presented by a plaint. लेकिन अब इंस्टीट्यूटेड बाई है तो instituted by the presentation of a plaint. तो खैर सूट का यहाँ पर जो मतलब निकल के आ रहा है वहाँ पर सिंपल दो तीन चीज़ें ध्यान देनी है। सूट में सबसे पहली चीज़ कह रहा है कि सूट क्या है, तो बोलता है प्रोसीडिंग। देखिए यहाँ पर मैं क्लियर करता हूँ सूट क्या है, तो सूट कुछ नहीं है, यहाँ पर एक कोई प्रोसीडिंग है। Suit is nothing but it is a proceeding. Okay, proceeding by one person. यहाँ पर देखिए प्रोसीडिंग कौन चलाता है, बाई वन पर्सन और पर्सन्स, ठीक है, अगेंस्ट अनदर और अदर, अगेंस्ट अनदर और अनदर, अदर कहाँ चलाता है वो देखिए, किसके खिलाफ चला वो यहाँ पर आ गया, कौन चला रहा है वो चल रहा है, क्या होता है प्रोसीडिंग होता है, सब का आंसर यहीं पर है। कहाँ चलता है, in a court, in a court. इसमें किसको क्या मिलता है, तो इसमें प्लेंटिफ को क्या चाहिए, रेमेडी चाहिए। सो प्लेंटिफ को क्या चाहिए, रेमेडी। तो आप लिख दो wherein the plaintiff pursue, the plaintiff pursues the remedy, the remedy. कौन सी रेमेडी? तो बोलते हैं कि वो रेमेडी जो लॉ अफोर्ड कर सके। So which the law afford him. किस लिए चाहिए रेमेडी, किस लिए मिलती है? तो फॉर एनी इंजूरी। किस लिए मिलती है ये रेमेडी? तो किसी इंजूरी के लिए या इन्फोर्समेंट ऑफ राइट के लिए, इन्फोर्समेंट ऑफ अ राइट के लिए। सबका आंसर है, अगर आप ऐसे ही याद कर लेंगे तो याद हो जाएगा। चाहे वो अच्छा इंजूरी क्यों मिलती है तो रेमेडी के लिए, इंजूरी क्यों मिलती है तो रेमेडी के लिए, सॉरी इंजूरी कह रहा हूँ, रेमेडी क्यों मिलती है तो इंजूरी की वजह से मिलती है। लेकिन अब ये कह रहा है कि चाहे कैसे मिलेगा, प्रोसेस क्या है, तो प्रोसेस कहता है कि भाई या लॉ से मिले या इक्विटी से मिले। तो लॉ और इक्विटी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। हिंदुस्तान के जो कोर्ट्स हैं लॉ और इक्विटी दोनों को फॉलो करते हैं। सो वेदर एट लॉ और इक्विटी, यहाँ दोनों लग गया, whether at law oblique equity. तो अब इसको अगर आप एनालाइज करेंगे तो यहाँ पर क्या है, सूट क्या होता है, तो एक सिविल प्रोसीडिंग होता है instituted by presentation of a plaint. Suit क्या होता है, सूट एक सिविल प्रोसीडिंग होता है instituted by the presentation of a plaint. So यहाँ पर ये प्रोसीडिंग हो गया। कौन शुरू करता है, तो यहाँ पर कौन का आंसर है, हु, ठीक है, यहाँ पर हु का आंसर है। किसके अगेंस्ट करता है, तो अगेंस्ट हुम, तो किसके अगेंस्ट, ऐसा ही <clears throat> सॉरी सॉरी किसके अगेंस्ट, ठीक है। कहाँ होता है, कहाँ होता है, तो यहाँ पर लिखा है। <clears throat> इसमें क्या होता है, तो देखिए क्या होता है ये यहाँ पर बता रहा है। क्या होता है, यानी प्लेंटिफ क्या करता है, प्लेंटिफ रेमेडी के पीछे भागता है। उसके अलावा इसमें रेमेडी कौन देता है, किस तरह से रेमेडी मिलता है, किस बात के लिए रेमेडी मिलता है, तो रेमेडी किस बात के लिए, रेमेडी फॉर व्हाट, यहाँ पर रेमेडी के लिए, रेमेडी फॉर व्हाट, रेमेडी किस बात के लिए मिलता है और ये रेमेडी कौन दे रहा है, तो whether law at, whether at law और इक्विटी, यानी चाहे वो लॉ का कोर्ट हो या लॉ ऑफ जस्टिस उसको बोलते हैं लॉ ऑफ कोर्ट को, और लॉ ऑफ इक्विटी, तो लॉ ऑफ इक्विटी के बेस पर या लॉ कोर्ट ऑफ लॉ के बेस पर। तो यहाँ पर ये सिस्टम है। तो यहाँ पर सब एक सीक्वेंस बना हुआ है, ठीक है। तो याद हो जाना चाहिए बहुत सिंपल तरीके से। तो अभी तक देखिए हम लोगों ने क्या करा है, सूट का जो क्लियर डेफिनेशन है वो हम लोग यहाँ पर याद रख ले रहे हैं। सूट क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, क्या बन सकता है, नहीं बन सकता है, वो यहाँ पर क्लियर है। उतारिए जल्दी से, ओके, नाउ <clears throat> आगे चलते हैं। तो ये अब यहाँ तक तो समझ में आ गया भाई कि हाँ सूट क्या होता है, सूट का मीनिंग क्या होता है, ये सब समझ में आ गई चीज़ें। लेकिन अगर हम लोग अब यहाँ पर बात करें कि सूट के अंदर क्या-क्या चीज़ें लगती हैं या सूट के एसेंशियल एलिमेंट्स क्या हो सकते हैं, वो वाला पार्ट अगर हमें डिस्कस करना है तो वो चीज़ हम यहाँ पर समझ सकते हैं। देखिए सूट के अंदर क्या-क्या एसेंशियल्स होते हैं, let's see. Essentials of suit, essential of suit. तो देखिए सूट में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है, सूट में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो सूट में देयर आर फोर एसेंशियल्स। नॉर्मली आप कहीं भी देखेंगे तो फोर एसेंशियल्स हैं, आप उनको पढ़ेंगे, क्या नाम है उनका, मुल्ला साहब को पढ़ेंगे तो और भी एसेंशियल निकलेंगे, आई थिंक सेवन और एट निकल जाते हैं। तो वो क्या कर रहे हैं कि वो चीज़ों को और क्लासीफाई को सब क्लासीफाई कर देते हैं इसी वजह से। खैर, तो नाउ मुद्दे की बात आते हैं। तो देयर आर फोर एसेंशियल। सबसे पहला क्या चाहिए एक सूट में, आपको क्या बोला, देखिए जब तक डेफिनेशन याद नहीं होगा एसेंशियल याद नहीं होगा। और सबसे दुख की बात क्या है कि डेफिनेशन है नहीं, तो अब निकालेंगे कहाँ से। तो अभी जो बताया है वो आपको याद होना चाहिए, यानी कि समझ में आना चाहिए, याद छोड़िए मतलब एनालाइज करना चाहिए। तो जैसे अभी हम लोगों ने सूट के बारे में बात करी तो सूट के दो डेफिनेशन दे दिए। सूट में मैंने आपसे क्या बोला, सबसे पहले डेफिनेशन में आपसे कहा कि सूट कुछ नहीं होता, it is a civil proceeding, it is a civil proceeding. तो अगर मैं इतना बोल देता हूँ कि it is a civil proceeding, ठीक है, ये सिविल प्रोसीडिंग है, और ये कैसे आता है, तो सिविल प्रोसीडिंग है भाई, ठीक है, लेकिन instituted by, instituted by, instituted by कैसे, instituted by presentation of a plaint. So presentation of a plaint. तो आपको अगर सिर्फ मैं ये डेफिनेशन दूं, ठीक है ना, ये वाला डेफिनेशन दूं, तो इस डेफिनेशन से आपको क्या एसेंशियल निकलता है, यानी इसके लिए क्या होना चाहिए, सूट के लिए एकदम जो ज़रूरी चीज़ है वो क्या होना चाहिए। तो सूट के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ आपको लग रही होगी इस, इसको पढ़ते हुए, इसमें क्या है, कहता है कि सिविल प्रोसीडिंग। तो सूट के लिए सिविल प्रोसीडिंग तो होना चाहिए। तो भाई सिविल प्रोसीडिंग तो बाद की चीज़ है ना, पहले क्या चाहिए, सबसे पहले क्या चाहिए, प्लेंट चाहिए। इस लाइन को पढ़ने के बाद बस एक ही चीज़ समझ में आती है दिमाग में कि plaint is necessary, plaint is must. बिना प्लेंट के आप सूट की कल्पना नहीं कर सकते। You can not imagine a suit without a plaint. ये एकदम क्लियर है।
बिकॉज जो डेफिनेशन आपको दिखा रहा हूं, इसलिए मैंने दोबारा लिख दिया कि सूट कुछ नहीं, एक सिविल प्रोसीडिंग होता है। जरा एनालाइज करो, मैं दो बार चार बार रिपीट करता हूं तो उसको ध्यान से सुन के समझने की कोशिश कीजिए। Suit is a civil proceeding, suit is a civil proceeding, suit is a civil proceeding. तो सर सिविल प्रोसीडिंग तो है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सिविल प्रोसीडिंग है तो सिविल प्रोसीडिंग चाहिए, इसका मतलब civil proceeding is an essential requirement, it is an essential element, तो सिविल प्रोसीडिंग होना चाहिए। लेकिन सिविल प्रोसीडिंग का भी तो कुछ एसेंशियल रिक्वायरमेंट है, सिविल प्रोसीडिंग का भी तो कुछ रिक्वायरमेंट है। सिविल प्रोसीडिंग का रिक्वायरमेंट क्या है, सिविल प्रोसीडिंग कैसे होगा, उसके लिए प्रेजेंटेशन ऑफ प्लेंट, यानी that civil proceeding is instituted by a presentation of a plaint. तो भैया सबसे पहले क्या चाहिए आपको, प्लेंट का प्रेजेंटेशन चाहिए। तो जब तक आपके पास प्लेंट का प्रेजेंटेशन नहीं होगा, जब तक आपके पास प्लेंट नहीं उपस्थित होगा, उसको प्रेजेंट नहीं किया जाएगा, तब तक तो आप सूट को भूल जाओ, सूट का इमेजिनेशन भी नहीं कर सकते। सो, यहाँ इस डेफिनेशन से अगर आपको कुछ मिलता है तो वो है क्या, सिर्फ और सिर्फ प्लेंट, यानी कि प्लेंट के बिना कुछ नहीं होता। इसमें एसेंशियल रिक्वायरमेंट क्या मिला, प्लेंट। अब चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ये क्या है, बहुत छोटा डेफिनेशन है, इनकम्प्लीट डेफिनेशन है, इसमें सारी बातें नहीं पता चल रही है। दूसरा वाला जो हम लोगों ने डेफिनेशन लिया उसमें हम लोगों ने क्या कहा, दूसरे वाले डेफिनेशन में बहुत सिंपल तरीके से उसमें मैंने कहा कि एनी प्रोसीडिंग, अब देखिए उसमें भी कहा था प्रोसीडिंग, तो वहां पर भी आया प्रोसीडिंग, तो चलिए प्रोसीडिंग ले लिया। देखिए ध्यान से देखिए कैसे आपको निकाल लेना है, सीख लेना। एनी प्रोसीडिंग, ठीक है, एनी प्रोसीडिंग, तो यहां पर पहले क्या होता है, प्रोसीडिंग होता है। तो कौन चलाता है, मैंने बताया था ना भाई कौन, बाय वन पर्सन और persons, by one person oblique persons. अब किसके अगेंस्ट चलाता है, तो देखिए यहां पर क्या बोल रहा है, सूट का मतलब होता है प्रोसीडिंग, तो सूट में क्या होना चाहिए, प्रोसीडिंग। तो proceeding is an essential element. लेकिन अब ये चीज मुल्ला साहब कहते हैं कि प्रोसीडिंग इज एसेंशियल एलिमेंट, ठीक है, लेकिन नॉर्मली हम लोग प्रोसीडिंग को नहीं पकड़ते हैं क्योंकि ये बहुत डीप में डीप चला जाएगा। तो सूट में क्या चाहिए आपको, कम से कम एक पार्टी चाहिए, वन पर्सन तो चाहिए ही चाहिए, या एक से अधिक पर्सन चाहिए। कौन सा पर्सन चाहिए, कैसा पर्सन चाहिए, जिसने कोई दूसरे पर्सन के खिलाफ कोई मामला किया हो। तो यहां पर कौन शुरू कर रहा है, any proceeding by one person against whom, तो यहां पर उसका भी आंसर दिया है अगेंस्ट अनदर, इसका आंसर दिया है अगेंस्ट अनदर और अदर्स, सो अगेंस्ट अनदर और अदर्स।
इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पर दो पार्टीज होंगे, यानी कि दो लोग होंगे, एक जो करेगा और एक जिसके खिलाफ करेगा। तो यहाँ पर क्या निकल के आएगा, अगर सिर्फ इस दो लाइन को पकड़ते हो आप, इसको पकड़ोगे तो क्या निकलता है, पार्टीज होना चाहिए, अपोजिट पार्टीज, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग बोलते हैं अपोजिट पार्टीज। हालाँकि अगर आप मुल्ला साहब पढ़ोगे तो इसको भी ले लिया है, वन पर्सन यानी प्लेंटिफ को भी लिया है। तो यानी कि अगर मैं इसको और बताऊं अच्छे से, तो यहाँ पर आपको अगर सिंपल कहूँ तो आपको क्या निकल के आएगा, पार्टीज, यानी parties in a suit, parties to suit, ये चीज कहने का, पार्टीज टू सूट। यहीं से डेफिनेशन से सब निकाल रहा हूं मैं, कहीं अलग से नहीं निकाल रहा हूं, ठीक है। सो अगेंस्ट अनदर और अदर पर्सन्स, चलिए वो भी ठीक है भाई, अगेंस्ट अनदर और अदर कहाँ चलेगा, तो यहाँ पर कह रहा कि इन ए कोर्ट, कहाँ चलेगा तो कोर्ट में चलेगा, ठीक है। कहाँ ये करेंगे काम, प्रोसीडिंग का कोर्ट में करेंगे। तो court is an essential element, तो चलिए इसको हम लोग इग्नोर कर सकते हैं, मतलब कोर्ट तो सबको पता है कोर्ट में ही चलेगा। नाउ अब इसमें होता क्या है, तो ये सबसे बड़ी चीज़ होती है कि कोर्ट में चलेगा, लेकिन किस चीज़ के लिए चलेगा, तो कहते हैं वेयर इन दी प्लेंटिफ, यहीं से फिर निकालिए। अब आप बोलोगे सर कितनी बार लिखते हो आप एक चीज़ को, लेकिन लिखने से कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, धीरे धीरे याद हो जाएगा, धीरे धीरे याद हो जाएगा। सो वेयर इन द प्लेंटिफ क्या करता है, पर you pursue, pursues, pursues remedy, pursues remedy या दी रेमेडी, परस्यूज दी रेमेडी। तो प्लेंटिफ क्या करता है, तो यहां पर आपके लिए क्या है, सूट में क्या चाहिए, प्लेंटिफ चाहिए, अपोजिट पार्टी चाहिए, तो दोनों यहां पर मैंने एक बार लिख दिया पार्टीज टू द सूट। उसके बाद क्या यहां पर चाहिए भैया, रेमेडी भी चाहिए। तो सूट में आपको क्या एसेंशियल एलिमेंट मिलेगा, रेमेडी होना चाहिए। ऐसे रेमेडी यानी इसी को हम दूसरे सेंटेंस में कहते हैं रिलीफ, रेमेडी या रिलीफ, कुछ भी कह लो सेम। लेकिन ये रिलीफ और रेमेडी क्यों चाहिए, the question here is relief और रेमेडी क्यों चाहिए। Wherein the plaintiff pursues the remedy, but क्यों, क्यों चाहिए और कैसे चाहिए, तो कहता है कि ये जो रेमेडी चाहिए वो लॉ देता है, which the law affords, which the law affords. क्यों रेमेडी चाहिए, तो ये तो कह रहा है कि किस बात के लिए रेमेडी चाहिए, तो आंसर देता है आगे फॉर, फॉर एनी इंजूरी। किसके लिए चाहिए, तो किसी इंजूरी के लिए चाहिए।
या इन्फोर्समेंट ऑफ राइट के लिए चाहिए। सो इन्फोर्समेंट ऑफ राइट। तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं एसेंशियल एलिमेंट? अगर हम बोलते हैं इंजूरी के लिए चाहिए या इन्फोर्समेंट के लिए चाहिए, तो सूट के लिए एसेंशियल एलिमेंट क्या चाहिए? इंजूरी होना चाहिए। अरे इंजूरी तो हो गया, इन्फोर्समेंट ऑफ राइट होना चाहिए, ये तो हो गया। सर क्या है ये, व्हाट इज दिस? किसी को पीट देने से, किसी के साथ असॉल्ट कर देने से सूट पैदा होता है? नो, किसी को पीट देने से कार्रवाई करने का कारण मिलता है, that is called cause of action. So cause of action हो गया, तो यहाँ हमें एक मिला essential element, that is cause of action. ठीक है, सब यहीं से निकलेगा और कहीं से नहीं निकलने वाला है। अब ये कॉज ऑफ एक्शन के अलावा तो अब क्या क्या निकल गए? ये कॉज ऑफ एक्शन मिल किस लिए रहा है? कोई सब्जेक्ट मैटर, कोई घटना घटी होगी तभी तो मिल रहा है ना, और वो देने वाला कौन है? क्या तो लॉ ऑफ कोर्ट है यानी कोर्ट ऑफ जस्टिस है, या इक्विटी, इक्विटी कोर्ट्स है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो for any inquiry, sorry inquiry बोल रहा हूँ, for any injury enforcement of right. अब ये कहाँ से मिल रहा है? वेदर एट लॉ और इंजूरी, क्या है इंजूरी आ रहा है, वेदर एट लॉ और एट और इन इक्विटी, इन इक्विटी, यहाँ से यहाँ तक। अब यहाँ से अगर हम लोग कैलकुलेट करें कितनी चीज़ें मिल गई हमारे पास, तो अगर हम सूट का एसेंशियल निकालते बैठे, एसेंशियल्स ऑफ ए सूट, तो आपको खुद मिल जाएगा। सबसे पहले क्या चाहिए आपको? सूट चाहिए, सूट तो है ही। सूट में क्या एसेंशियल एलिमेंट चाहिए? सबसे पहले क्या चाहिए? तो प्लेंट दिखा था, तो प्लेंट कैसे आएगा? बिना पार्टी के प्लेंट थोड़े आएगा। तो यहाँ पर क्या चाहिए हमें? सबसे पहले चाहिए अपोजिंग पार्टी या पार्टीज, या ऐसे कर दीजिए parties to suit, parties to suit चाहिए हमें। क्या चाहिए? पार्टीज टू सूट चाहिए। दूसरा हमें क्या चाहिए भाई पार्टीज टू सूट के बाद? दैट इज सब्जेक्ट मैटर। जब तक सब्जेक्ट मैटर नहीं होगा पार्टी के बीच में तो भाई कुछ होने का नहीं। So subject matter in dispute. अब सब्जेक्ट मैटर झगड़ा का, झगड़े का विषय वस्तु तो है, सब्जेक्ट मैटर ऑफ डिस्प्यूट तो है, बोन ऑफ कंटेंशन तो है, तो उसकी वजह से क्या मिलता है? झगड़े की विषय वस्तु की वजह से कारण मिलता है, कार्रवाई करने का कारण, सो कॉज ऑफ एक्शन। और चौथा और आखिरी क्या मिलेगा हमें इसमें? रिलीफ। प्लेंटिफ को क्या मिलता है? रिलीफ। रिलीफ यहाँ पर सब बताया है, रिलीफ या रेमेडी, ठीक है। तो इस तरीके से तो यहाँ पर कुल मिलाकर के हमारे पास चार एसेंशियल एलिमेंट हैं। अब थोड़ा सा आराम से इसको समझिए क्या है वन बाय वन, ठीक है। हम लोगों का टॉपिक क्या है, टॉपिक पर ही अपने आप को कंसंट्रेट करना है, क्योंकि अभी टॉपिक याद रखिएगा, क्योंकि हम लोग सेक्शन ऑर्डर सब मिला के पढ़ने वाले हैं। क्योंकि सेक्शन नॉर्मली क्या होता है, लोग पहले जनरली सबसे पहले सेक्शन पढ़ते हैं, फिर सेक्शन खत्म होता है तो फिर ऑर्डर में जाते हैं। वो नहीं, सेक्शन और ऑर्डर मिला के पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, नहीं तो सेक्शन पढ़ के भूल गए फिर ऑर्डर पढ़े तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। इसीलिए बेटर है, सबसे बेस्ट ऑप्शन मेरे लिए लगता है कि आप सेक्शन और ऑर्डर को पढ़ें। आपने टॉपिक पकड़ लिया, जैसे एक टॉपिक है बेल, तो बेल आपने पकड़ लिया तो बेल का हिस्ट्री पढ़ लीजिए, बेल का प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर सब पढ़ लीजिए, बेल का किस किस सेक्शन के साथ कनेक्शन है वो पढ़ लीजिए, बेल कितने टाइप का होता है वो पढ़ लीजिए, बेल के बाद क्या होता है वो पढ़ लीजिए, बेल का रिश्तेदार कौन है बॉन्ड, तो बेल बॉन्ड पढ़ लीजिए, बेल कौन दे सकता है, कब दे सकता है, कहाँ दे सकता है वो। तो इस तरीके से मतलब एक टॉपिक को इंटरलिंक करके समझना चाहिए, सेक्शन को कम व टॉपिक को ज़्यादा पकड़िए। सेक्शन के सेक्शन जो है टॉपिक के अंदर ही कवर हो जाएगा ऑटोमेटिक, और उससे याद रखने का चांस भी बढ़ेगा आपका। और लिखिए इसको जितना हो सके, जितना हो सके। नाउ अब आइए मुद्दे पर। तो याद कीजिए हम लोगों ने शुरू में कहा था 26, सेक्शन 26 से लेके सेक्शन 35 बी तक Institution of Suits की बात होती है। इसके अलावा ऑर्डर में ऑर्डर 1 से लेकर के ऑर्डर 20 तक, बड़ा लंबा ऑर्डर है, ऑर्डर 1 से लेकर 20 तक, ठीक है। एक दो नहीं, 20 ऑर्डर, 20 ऑर्डर पढ़ना पड़ेगा Institution of Suits के लिए, ऐसे डरना नहीं, आराम से समझना। नाउ अब आइए नेक्स्ट पॉइंट पर। सबसे पहला आया हमारे पास पार्टीज टू सूट। सूट का हम छोटा डेफिनेशन याद रखेंगे, बच्चा वाला। उसमें क्या कहा था मैंने, suit is nothing but it is a civil proceeding. तो वो वाला डेफिनेशन हम लोग यहाँ पर याद रखने की कोशिश करेंगे। तो सूट भैया क्या है, सूट एक सिविल प्रोसीडिंग है। तो सिविल प्रोसीडिंग के लिए पार्टी कौन-कौन बनेगा, और उससे भी बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट समझिए, पार्टीज टू सूट हमने लिख तो दिया, तो पार्टीज टू सूट के लिए क्या सीपीसी के अंदर कहीं कोई प्रोविजन है? Is there any provision for the parties to suit? तो हाँ बिल्कुल है। पार्टीज टू सूट के लिए जो प्रोविजन है वो देखिए आपको ऑर्डर के अंदर मिलेगा, ऑर्डर 1 में, और ये फर्स्ट शेड्यूल के अंदर मिलेगा। यानी फर्स्ट शेड्यूल के ऑर्डर 1 में पार्टीज टू सूट का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। अब ऑर्डर 1 में क्या दिया है, ऑर्डर 1 को अगर आप ध्यान से देखिए तो ऑर्डर 1 के अंदर टोटल आपको मिल जाएंगे 13 रूल्स। ऑर्डर के अंदर होंगे रूल्स, तो ऑर्डर वन में आपको टोटल नंबर ऑफ रूल कितने मिलेंगे? थर्टीन, वन थ्री थर्टीन, तेरह। तो यहाँ आप लिख सकते हैं ऑर्डर वन कितना है, तो रूल वन से लेकर के रूल थर्टीन तक है। अब हम लोग यहाँ से सीधे चीज़ों को कनेक्ट करते चलेंगे, ठीक है, लिंक करते चलेंगे। सो ऑर्डर वन रूल वन से लेके थर्टीन तक, उधर सेक्शन की बात करेंगे तो सेक्शन छब्बीस से पैंतीस तक, ऑर्डर वन से ट्वेंटी भी है, लेकिन हम अब सिर्फ बात किसकी कर रहे हैं, पार्टीज टू सूट की। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए इसको, मैं जस्ट सेकंड ऐसे, हाँ आप ठीक है। तो पार्टीज टू सूट के लिए हमारे पास क्या है, ऑर्डर वन में प्रोविज़न है, और ऑर्डर वन में कितने रूल्स हैं, रूल वन से लेकर के रूल थर्टीन तक, रूल वन से लेकर के रूल थर्टीन तक ये पूरे के पूरे इसमें प्रोविज़न है। Now let's see one by one. Parties to suit, party शब्द का कोई डेफिनेशन है क्या? Is there any definition of the party? नहीं, पार्टी शब्द का मतलब कुछ नहीं, डेफिनेशन नहीं है। तो पार्टीज टू सूट किसको कहेंगे? हमने यहां देखा कि पार्टीज टू सूट के लिए लिख दिया है order one parties to suit, तो यहां तो इन्होंने सीधा कह दिया हु मे बी ज्वाइंड एज प्लेंटिफ। अरे भाई ये कैसे हो गया, प्लेंटिफ कहां से आ गया, डिफेंडेंट कहां से आ गया? टॉपिक पर जरा फोकस कीजिए। पार्टीज टू सूट प्रोविजन कहाँ है? ऑर्डर वन में। टेक्निकली प्रोविजन कहाँ है, लीगली प्रोविजन कहाँ है? ऑर्डर वन में, ऑर्डर वन में, ऑर्डर वन में। इतनी बार बोलूंगा कि आपको प्रीलिम्स तो ऐसे निकल जाना है। ऑर्डर वन में पार्टीज टू सूट का प्रोविजन इंटरव्यू में पूछे तो भी बता दीजिए। लेकिन इसमें पार्टी शब्द का मतलब क्या है? तो पार्टी शब्द का मतलब जो हमारे सीपीसी के अंदर है वो कहीं मेंशन नहीं किया है। लेकिन जब हम ऑर्डर वन को पढ़ते हैं पूरा का पूरा रूल वन से लेकर रूल थर्टीन तक, तो उसमें से दो चीजें कॉमन निकल के आती हैं। पार्टीज का मतलब दो होते हैं जो आपको अक्सर देखने को मिलेगा, दैट इज प्लेंटिफ, और दूसरा यहाँ पर पार्टी का मतलब है डिफेंडेंट। रिस्पोंडेंट नहीं लिखा है, डिफेंडेंट और रिस्पोंडेंट में फर्क है, बहुत फर्क है। देखिए यहाँ पर कैसे बोल दिया मैंने, यहाँ देखिए ऑर्डर वन हमारे पास है, रूल वन देख रहे हैं तो सर यहाँ प्लेंटिफ लिखा हुआ है। अच्छा, उसके बाद देखिए यहाँ पर रूल टू में देखिए तो आप पढ़ के कहीं भी देखिए तो आपको मिल जाएगा, यहाँ पर भी प्लेंटिफ है, यहाँ पर भी प्लेंटिफ है। तो रूल टू में भी कॉमन एकदम लेमन की तरह देखिए, जैसे वर्ड में फाउंड करते हैं ना वैसे। रूल थ्री में देखिए यहाँ पर आपको डिफेंडेंट मिल गया।
रूल थ्री ए में जाइए तो यहाँ भी कुछ ना कुछ मिलेगा, नहीं मिलेगा तो फिर नीचे मिलेगा। देखिए यहाँ पर क्या बोला, डिफेंडेंट्स। फिर यहाँ पर मिलेगा फोर में जाइए तो यहाँ पर जाकर कुछ देखिए, इसमें भी मिलेगा कुछ ना कुछ, ठीक है। इसके बाद जाइए फाइव में तो फिर डिफेंडेंट, फिर सिक्स में जाइए, कुछ ना कुछ, मतलब जो पूरे के पूरे इसके अंदर जो रूल्स हैं वन से लेकर थर्टीन तक, या आंख बंद करके सीधे कहें कि ऑर्डर वन के अंदर जिस शब्द को बार बार रिपीट किया गया है, जिस शब्द का बार बार इस्तेमाल किया गया है, वो दो शब्द हैं, वो है प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। तो पार्टी का मतलब भी सिर्फ दो हो जाता है, प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। और यहाँ पर टर्म क्या लिख रहा है, डिफेंडेंट, रिस्पोंडेंट नहीं लिख रहा है। रिस्पोंडेंट रिट मामले में होता है, रिस्पोंडेंट जो होता है रिट के मामले में होता है। जैसे रिट होता है ना, तो देखिए रिट में कैसे लिखते हैं, रिट में जैसे होता है सिविल रिट ज्यूरिसडिक्शन केस। जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो जानिए, मैं आपको दिखाता हूं जस्ट सेकेंड। इसको शॉर्ट में लिखते हैं सी डब्ल्यू जे सी। इसी तरीके से अब ये जो लोग पढ़ के आते हैं ना लॉ पाँच साल का, परेशान, ये सर ये क्या वहाँ से पैदा हो गया, हम तो जानते हैं मंडमस होता है, क्यूओ वारंट होता है, प्रोहिबिशन होता है, सर्टियोरारी सब साइड में हो जाता है, कुछ नहीं दिखता है इसमें। एक भी आप दिखा दीजिए प्रैक्टिकल में तो बोलते हैं सर प्रैक्टिकल अलग है, सर प्रैक्टिकल कुछ अलग नहीं, आपको सिखाया नहीं गया वो चीज़। उसी तरीके से रिट में आप जाओगे तो यहाँ पर मिलेगा क्रिमिनल रिट ज्यूरिसडिक्शन केस। ये कोडिंग है भाई, जैसे हमारे मेडिकल टर्म में होता है ना कोडिंग, वैसे हमारे यहाँ कोडिंग टर्म में ये चलता है। तो ये हो गया सी आर डब्ल्यू जे सी। तो मैं आपको प्रैक्टिकल में दिखा भी देता हूँ, जस्ट सेकंड बस होल्ड करिए। ये रहा आपका, चलिए मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। देखिए एकदम सिंपल है, बहुत ही आसान है, बस आप समझ जाएंगे प्रैक्टिकल में क्या है। देखिए ये पटना हाई कोर्ट की वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर जाएंगे सीधा कॉज लिस्ट, देखिए ये इन्होंने दे दिया है कोर्ट नंबर वाइज, अब इसमें नहीं जाना। यहाँ देखिए कॉज लिस्ट है, इंटायर कॉज लिस्ट मैं करता हूँ। मैं कोई पर्टिकुलर केस भी ढूंढ सकता हूँ, लेकिन मैं इंटायर कॉज लिस्ट करूँगा, ठीक है। आज की डेट आपको दिख रही है, यहाँ पर मैंने वो कोड डाल दिया जो इनका कोड मांग रहा है, कैप्चा, ठीक है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त।
ये देखिए अब ये जल्दी से खुलने लगेगा और उसके बाद आपको सारा डिटेल, आज मंडे है तो थोड़ा हैवी होगी फाइल्स, इसे थोड़ा समय लेगा। और इसमें आपको सब जो आप देख रहे हो ना, ये आप रिस्पोंडेंट, पिटिशनर, प्लेंटिफ, डिफेंडेंट, ये जो डाउट्स हैं वो हमेशा के लिए क्लियर हो जाएंगे। ये खुलने लग रहा है। अब अक्सर क्या होता है, जब हम लोग कभी भी कॉलेज से आते हैं ना, और कॉलेज में अगर ये चीज़ प्रैक्टिकल वाली चीज़ नहीं सिखाई गई है तो ये चीज़ हमें दिक्कत कर देती है, चाहे कोई भी हो, including me also. First time when I appeared, appeared क्या, जब मैं कोर्ट में ऐसे ही गया तब देखा तो सी डब्ल्यू जे सी लोगों ने कॉज लिस्ट पकड़ा दिया, कॉज लिस्ट पकड़ा दिया, बोले देख के बताओ कौन सा केस है, कहाँ पर हमारा केस है। अब पता ही नहीं, किसी ने कॉज लिस्ट देखा ही नहीं। जो क्लर्क होते हैं एडवोकेट से क्लर्क, वो कहेंगे सर जी आप साइन कर दो वकालतनामे, पता ही नहीं वकालतनामा कहाँ पर साइन करनी होती। अच्छा काम जाओ पार्टी से साइन करा के लिख लो, कहाँ पर साइन कराना पार्टी से पता ही नहीं है, कुछ भी नहीं पता, नील बटा सन्नाटा, जीरो, कुछ भी नहीं आता। लेकिन हाँ, बस हम काला कोट पहन लेते हैं, बैंड लगा लेते हैं, तो वो एक अलग इशू है। वो डिग्री है, डिग्री है इसलिए हम काला कोट पहन लेते हैं, डिग्री है इसलिए हम बैंड लगा लेते हैं, डिग्री है इसलिए वेल मेंटेन रहते हैं, बस और कुछ नहीं। नॉलेज अगर आ जाए तो डिग्री प्लस नॉलेज का कॉम्बिनेशन बहुत हॉरिबल हो जाएगा, फिर कोई रोक नहीं सकता अपने को। कहीं भी जाइए किसी भी पोजीशन में, you can do anything whatever you want. तो इसीलिए कोशिश ये कीजिए कि डिग्री तो सबके पास है, ऊपर वाले की कृपा से आप सबके पास, लेकिन नॉलेज ज़रूर रखिए। नॉलेज के बिना फिर अधूरा है, क्योंकि आपको जब पता ही नहीं है कि भाई क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो फिर वहाँ पर दिक्कत होती है। देखिए यहाँ पर मैं आपको शो करता हूँ, ये ऐसे फुल स्क्रीन आ गई, यहाँ पर आपको सब कुछ दिखने लगेगा धीरे धीरे। ये पूरी लिस्ट है, जैसे कि आप, मैं लिस्ट दिखाना नहीं सिखा रहा हूँ आपको, इसलिए डोंट वरी, लेकिन आपको जानना चाहिए कैसे लिस्ट बनती है। ये सीनियरिटी के हिसाब से लिस्ट बनती है। सीनियरिटी का मतलब जो बोलते हैं ना मास्टर ऑफ रोस्टर, तो यहाँ देखिए चीफ जस्टिस का नाम आ गया, उसके बाद ये नीचे नीचे जितने लोग जूनियर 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 जो होंगे उनका नाम धीरे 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 आएगा। तो अब यहाँ देखिए, यहाँ 24 है, 20 अभी टोटल जो भी जजेज की लिस्ट आ रही है, यहाँ पर रजिस्ट्रार जनरल लवाजिमा, ये अभी भी उर्दू वर्ड है, अभी भी चल रहा है, ये 32 तक चल रहा है, यानी कि देयर आर ऑलमोस्ट 31 जजेस एट प्रेजेंट, ये 32। अब ये कंसोलिडेटेड लिस्ट है, छोड़ दीजिए उसको, उसमें चक्कर में नहीं पड़ना, ये नोटिस वोटिस। तो जो कुछ भी आज के डेट में अगर हो रहा है वहाँ पर, तो वो हम लोग यहाँ पर समझ जाते हैं। देखिए ये छोटी सी चीज़ यहाँ पर सीख लीजिए, बहुत काम आएगी, अदरवाइज रटना, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए यहाँ पर देखिए केस की कैटेगरी, ये आप लोगों को जानना चाहिए। ये डिवीजन बेंच है, division bench one, division bench one, इसमें देखिए कौन से जो दो जजेस रहेंगे। केस ग्रुप इन्होंने बांट दिया है 6 7 8 9, वो बता दिया है पहले। इसमें कौन सा ग्रुप आ रहा है तो देखिए पी आई एल के matters, act rules and regulations, अगर कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई चैलेंज करना चाहता है तो। उसके अलावा देखिए Relating to validity of acts, rules and regulations of state government, तो इसमें सब आ गए। इसके अलावा रिलेटिंग टू ऑल इनडायरेक्ट और direct taxations, state taxation matters, M B taxation, trade and commerce, ये सारे इसमें आ गए। देखिए डिवीजन बेंच फुल टू, इसमें दूसरे जजेज हैं। फिर से यहाँ पर देखिए पी I L matter मिलेगा, ट्रेड, तो पी I L matters में भी अलग अलग टाइप के पी I L matters होते हैं, वो यहाँ पर इन्होंने कर दिया। देखिए डिवीजन बेंच थ्री, तो यहाँ पर दो लोग हैं, डिवीजन बेंच ही है तो दो ही जजेस दिखेंगे आपको। Assigned P L matter, judicial services matter, देखिए ये आप लोगों के रिलेटेड के काम की चीज़ें हैं, ठीक है। तो कुछ केसेस चल रहे हैं अभी पेंडिंग है, तो जुडिशियल सर्विसेज मैटर ये रहा डी वी थ्री। उसके अलावा डी वी फोर देखिए सुप्रीम कोर्ट अपील्स, यहाँ पर इनका काम है और ये फुल डे बैठेंगे। अब यहाँ देखिए जस्टिस हसन, हसन, हसनुद्दीन अमानुल्लाह, अमानुल्लाह हम लोग बोल देते हैं, पूर्णेंदु सिंह। अब यहाँ पर देखिए इनके जो है मैटर्स यहाँ पर आपको लगे। उस तरह से डी वी फाइव यहाँ पर भी आप देख लीजिए, तो ये आपको पूरी लिस्ट मिलेगी। खैर यहाँ पर सारे मिले मैटर आपको, मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूँ ये इन्होंने सब ये एकदम बिल्कुल कैटेगरी बांट दी है। आप यहाँ पर शॉर्टकट भी थोड़े थोड़े लिख रखे हैं, देखिए देखिए जैसे criminal appeal S J, S J का मतलब क्या हो गया, सिंगल जज, arising out of S C S T act regular bail, R bail का मतलब रेगुलर बेल, एस जे का मतलब बता दिया, आर बेल का मतलब बता दिया। ओके चलिए नाउ सी, ये सब उनका इन्फॉर्मेशन है, जो भी इन्फॉर्मेशन है उन्होंने डाल दिया है, उसमें कुछ करने के लिए नहीं है, बहुत कुछ रहता है इसमें, सबके नंबर वंबर सब। यहाँ से देखिए अभी जो मैं बता रहा था, देखिए यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, serial number, case number, L T party detail, यानी पूरे पार्टी डिटेल है, लॉन्ग टाइटल, पार्टी डिटेल, उसके अलावा पिटिशनर एडवोकेट, रिस्पोंडेंट एडवोकेट, पकड़ा आप लोगों ने टर्म, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पिटिशनर एडवोकेट, पीटी एडवोकेट का मतलब पिटिशनर के एडवोकेट और यहाँ रिस्पोंडेंट के एडवोकेट, और यहाँ रिमार्क्स अगर कुछ है तो। तो देखिए पिटिशनर एडवोकेट यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सी डब्ल्यू जे सी, यानी कि सिविल रिट ज्यूरिसडिक्शन केस। तो रिट में आपको क्या मिल रहा है, पिटिशनर और रिस्पोंडेंट। मैं एकदम बिल्कुल प्रैक्टिकल में लाइव दिखा रहा हूँ, अब आप, आप देख लोगे तो कभी भूलोगे नहीं, इतना है, इसलिए बोलता हूँ समय देके सीखिए, सब समझ जाएगा। अब ये पूरा सी डब्ल्यू जे सी अपने को इसमें नहीं करना। अब इसमें देखिए यहाँ पर ये अलग है, ये मैं कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ आपको साथ में। ये सब सी डब्ल्यू जे सी मैटर है, एक पूरे बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट होती है, आज बड़ी भारी सी लिस्ट होती है आज के डेट में। इसके अलावा छोटे छोटे टर्म्स आते हैं, देखिए सी आर डब्ल्यू जे सी जो मैंने अभी बताया, सी आर डब्ल्यू जे सी, देखिए सी आर डब्ल्यू जे सी तो criminal writ jurisdiction case, quashing the F I R, यानी कि जो हम फाइल कर रहे हैं ना क्वैशिंग द एफ आई आर, ये क्रिमिनल रिट के अंदर फाइल किया गया है, ठीक है। C R W J C quashing the F I R, C R W J C quashing the F I R, इन्होंने बहुत क्लियर लिखा है कितने बजे, टू फिफ्टीन, यानी दोपहर के सवा दो बजे। तो सी डब्ल्यू जे सी मिल गया, सी आर डब्ल्यू जे सी मिल गया। इसी तरीके से बाकी चीज़ें मिल जाएंगी आपको। आपको सी पी सी से रिलेटेड भी कुछ मैं दिखाता हूँ।
ये तो हो गया एफ ए। जब फर्स्ट अपील होगा तो यहाँ पर फर्स्ट अपील लिखेंगे, ऐसे होगा तो सेकंड अपील लिख देंगे। इस तरीके से मामला बनता है। मैं अभी देखिए ये रहा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एफ ए, देखिए यहाँ एफ ए कब का है ये सिविल मैटर। देखिए मैं आपको शो करता हूँ, जस्ट अ सेकेंड होल्ड करिए। ये पूरा एफ ए है, काफ़ी बड़ी लिस्ट है। पहले जो सीनियर है बताते हैं मुश्किल से पाँच सात पन्ने की लिस्ट बना करती थी आज से बीस तीस साल पहले। आज के डेट में तो तीन सौ चार सौ पच्चीस की लिस्ट हो गई है। यहाँ पर आप कैसे भी करके पीडीएफ में अपना नाम सर्च कर सकते हैं, मतलब जो अपना केस सर्च करना चाहे कर सकते हैं। बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है सिर्फ कॉज लिस्ट से। अगर कॉज लिस्ट जो लोग समझ जाएं तो, अगर नहीं जानते हैं तब तो भी बहुत कुछ नहीं भी पता है। कुछ आगे चला गया क्रिमिनल्स, हाँ ये रहा, ये रहा। देखिए यहाँ पर देखिए एम में मिसलेनियस अपील है ये, यहाँ पर मिसलेनियस अपील, ये फर्स्ट अपील आ रहा है, यहाँ पर ऑर्डर के लिए लगा है first appeal, first appeal, first appeal, ये फर्स्ट अपील। इसी तरीके से आपको जब ये लिस्ट खत्म हो जाएगी तो किसी और जज के पास सेकंड अपील होगा, ठीक है। तो फर्स्ट अपील, सेकंड अपील सब है। तो जो अपील यहाँ से निकल के जा रही है उसकी बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट जज के यहाँ से। खैर, तो जो मेन चीज़ मुझे दिखानी थी सी डब्ल्यू जे सी और सी आर डब्ल्यू जे सी, उसमें अब मेरा टारगेट क्या था आपको बताने का कि आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि पिटिशनर और रिस्पोंडेंट पार्टी। तो हमेशा ध्यान दीजिएगा कि पिटिशनर जो वर्ड है हम लोग लिख देते हैं, ये बात समझिए, हम लोग लूजली बहुत कुछ लिख देते हैं, जजेज उसको इग्नोर भी कर देते हैं, जजेज भी लिख देते हैं, उस पर ऑर्डर भी पास कर देते हैं, जजमेंट भी पास कर देते हैं। वही बिल्किस बानो वाला केस वाला हाल आप लोगों को पता होगा ना, अभी रिसेंटली पंद्रह अगस्त को सब लोग रिलीज हो गए बिल्किस बानो के केस में, बवाल मच गया बहुत तेज। तो ऐसे ही होता है, जबकि सारा एक कन्विक्टेड लोग थे वो भी रे, गैंग रेप के। खैर, सो पिटिशनर और यहाँ पर आएगा पिटिशनर और रिस्पोंडेंट। तो ये मामला ऐसे है, इसको ऐसे हम लोग कर देंगे, पिटिशनर वर्सेस रिस्पोंडेंट। इसके अलावा जो दूसरा हमारा <clears throat> बनता है वो बनता है प्लेंटिफ वर्सेस <clears throat> डिफेंडेंट।
तो ये हमारा सूट के लिए बन रहा है, यहाँ ध्यान रखिएगा, ये किसके लिए बन रहा है? रिट के लिए बन रहा है, ठीक है, कोई डाउट नहीं। नाउ स्टेट वर्सेज अक्यूज्ड, वो क्रिमिनल केस में होता है। अब आइए आगे, अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, यानी कि ऑर्डर वन के अंदर हम देखेंगे तो प्लेंटिफ मिलेगा, डिफेंडेंट मिलेगा, प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। नाउ प्लेंटिफ और डिफेंडेंट तो है, ऑर्डर वन में दोनों का जिक्र कर दिया है, तो पार्टीज टू सूट कौन हो सकता है? तो plaintiff can be anyone, defendant can be anyone, plaintiff can be anyone और defendant can be anyone. The answer is no. Plaintiff के लिए कहता है कि प्लेंटिफ वही पर्सन होता है जो नॉर्मली विक्टिम होता है, जो तकलीफ में होता है, उसको हम बेसिकली प्लेंटिफ बोलते हैं। डिफेंडेंट वो है जो अपना डिफेंस करता है, जो बचाव करता है, उसको हम डिफेंडेंट बोलते हैं। ओके, ये सब बहुत छोटी चीज़ है, बहुत छोटी चीज़ बता रहा हूँ। जुडिशियल एकेडमी में आपको अगर एक बार पास करके निकल के चले गए तो वहाँ कोई सिखाने वाला नहीं है आपको कि प्लेंटिफ कौन है और डिफेंडेंट कौन है। वो सब मान के चलते हैं प्रिजम्पशन में कि आपको प्लेंटिफ डिफेंडेंट कौन कौन हो सकता है, क्या होता है, वो सब आपको पता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे लिए आ गया प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। तो हमने ये कह दिया भाई कि प्लेंटिफ, प्लेंटिफ वर्सेस डिफेंडेंट, ये होते हैं पार्टीज टू सूट। तो क्या भाई ए वर्सेस बी, यानी एक प्लेंटिफ हो गया, एक डिफेंडेंट हो गया, तो ये हो गया। अब क्या एक प्लेंटिफ एक डिफेंडेंट है वो तो समझ में आ रहा है, तो क्या ए प्लस बी या चलिए ए प्लस सी दो प्लेंटिफ वर्सेस दो डिफेंडेंट हो सकते हैं क्या? This is the point. क्या दो प्लेंटिफ और एक डिफेंडेंट हो सकते हैं क्या? ये वाला पॉइंट है। तो इसके लीगल प्रोविजंस की बात करता है ऑर्डर वन। आराम से समझना। आपका टॉपिक क्या है? Institution of suit. हम सूट कैसे इंस्टीट्यूट करते हैं, सूट हम कैसे फाइल करते हैं, वो पार्ट है। अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको दिखाया था, देखिए सेक्शन नंबर 26, अभी सेक्शन भी जाएँगे ऑर्डर भी जाएँगे, इसलिए कहीं कंफ्यूज नहीं करना, आराम धीरे धीरे रुक के पढ़ लेना। सेक्शन 26 में कहा था, 26 में, every suit shall be instituted by the presentation of a plaint. क्या बोला? प्लेंट और in such other manner as may be prescribed in every plaint facts facts shall be proved by affidavit. अब जरा इस पॉइंट पर बहुत जरूरी है गौर करना, बहुत जरूरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो पहले समझिए। देखिए क्या है, <clears throat> हम लोगों ने कहा कि सर Institution of Suit, मेरे को जितनी बार लिखनी पड़े मैं लिख दूंगा, आपको लिखने की इच्छा है लिखिए, लेकिन मैं लिख दूंगा, ठीक है, that is my job. तो मैं चाहता हूं कि मैं कोशिश कर रहा हूं जितना बेस्ट से बेस्ट हो सके मैं अपना जॉब करूं, ठीक है। सो Institution of Suit, तो मैंने आपसे कहा कि Institution of Suit के लिए सर यहाँ पर दो चीज़ें मिली, यानी कि दो जगह प्रोविजन है। एक हमारे पास है सेक्शन कितने से, 26 से लेकर के 35 बी तक, तो हमें देखना पड़ेगा ना कि सच में कहाँ पर है। इसके अलावा यहाँ पर मैंने कहा ऑर्डर 1 से लेकर के ऑर्डर 20 के बीच में, ठीक है। तो अब हम जब सेक्शन 26 के पढ़ते हैं, सेक्शन 26 में जाते हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल सामने सेक्शन 26 में शुरुआत में ही हमें मिल जाता है Institution of Suits. तो Institution of Suit के बारे में क्या कहा गया, तो Institution of Suit के बारे में सेक्शन 26 कहता है, सेक्शन 26 कहता है कि देखो भाई एवरी सूट, क्या बोलता है, every suit shall be instituted. क्या बोलता है कि इंस्टीट्यूशन कैसे होगा, बोलता है shall be instituted by the presentation of a plaint. Presentation of a plaint कैसे होगा, so presentation of a plaint होगा। और, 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 और दूसरा तरीका कहता है इन सच अदर मैनर, यहां पर कहता है इन सच अदर मैनर। दूसरा तरीका भी है भाई प्लेंट के अलावे भी, in such other manner as may be prescribed. As may be prescribed का मतलब होगा कि अगर हाई कोर्ट ने रूल्स बना दिया, गवर्नमेंट ने कोई रूल बना दिया तो, तो अभी कोई ऐसा रूल नहीं बना है, जब रूल बनेगा तब की तब देखेंगे। सो नाउ जहां पर रूल लगेगा वहां देखेंगे। सो नाउ यहां पर अभी हमारे पास क्या है प्रोविजन, हमारे पास प्रोविजन बहुत क्लियर है कि जो सूट होता है वो प्रेजेंटेशन ऑफ प्लेंट के जरिए पैदा होता है। इंस्टीट्यूट कैसे होगा, इंस्टीट्यूट सूट कैसे होता है, तो प्रेजेंटेशन ऑफ प्लेंट के जरिए। तो अब इसके सबसे जरूरी पार्ट में क्या आ गया, आपको ये भी जानना पड़ेगा कि सर प्लेंट क्या होता है। देखिए लिंक है सब एक दूसरे से, आपको यहाँ पर ये जानना पड़ेगा कि व्हाट इज द प्लेंट। बिना प्लेंट समझे तो आगे बढ़ नहीं सकते। Now the point here is कि प्लेंट शब्द का मतलब क्या है, प्लेंट का डेफिनेशन क्या है, what is the definition of plaint. तो यहां देख लीजिए कि प्लेंट का डेफिनेशन सिर्फ सीपीसी के अंदर नहीं दिया गया है। So the term plaint has not been defined in the code on the CPC. तो प्लेंट शब्द को फिर नहीं डिफाइन किया इन्होंने। So is not defined in CPC. तो सीपीसी में ये डिफाइंड नहीं है, तो कैसे पता चलेगा प्लेंट क्या होता है? तो प्लेंट के बारे में कहा गया कि प्लेंट कुछ नहीं होता, एक कोई भी पर्सन जो दुखी होता है वो फाइल कर सकता है, कोई भी पर्सन जो रिप्लाई देना चाहता है वो फाइल कर सकता है। यानी कि प्लेंट इज नथिंग बट कोई भी पर्सन, यानी कि सिविल मैटर है तो प्राइवेट मैटर है। So plaint is nothing but it is a private memorial. Memorial का मतलब होता है जो मेरे को यादाश्त में है। मेमोरियल का मतलब समझिए जो मुझे याद है। तो कल मेरा या चार दिन पहले या पंद्रह दिन पहले मेरा किसी से झगड़ा हो गया, तो पंद्रह दिन के बाद मैं अगर सूट फाइल कर रहा हूँ, प्लेंट लगा रहा हूँ, तो मुझे पंद्रह दिन पहले की कहानी मेरी मेमोरी में है। जो चीज़ आपकी मेमोरी में है वही मेमोरियल है, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मेमोरियल। सो यहाँ पर आपके लिए क्या है, प्लेंट क्या है? Plaint is nothing but it is a private memorial, निजी मेमोरियल, प्राइवेट मेमोरियल, जो कि हम क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं कोर्ट को। तो tendered, tendered to a court, tendered to a court. Okay, so it is a private memorial tendered to a court. उसमें क्या होता है, उसमें जो भी पार्टी होती है वो अपना कारण, यानी क्यों मैं आपके पास प्लेंट लेके आ रहा हूं, क्यों मैं आपको प्लेंट दे रहा हूं, यानी कि cause of action, plaint file करने का कारण, प्लेंट को लाने का कारण या प्राइवेट मेमोरियल देने का कारण लिखता है। So is a private memorial tendered to a court, his cause of action, his cause of action. Okay, now and that is in writing. ये क्या होता है, इन राइटिंग होता है। ये क्या होगा, इन राइटिंग होगा। तो यहाँ पर ये वाला पार्ट भी क्लियर है। तो चलिए प्लेंट शब्द को कायदे से डिफाइन तो नहीं किया भाई, लेकिन अगर हम सिंपल मीनिंग में समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर अपने को प्लेंट ये मिल जाता है। ओके, इसके अलावा एक और चीज समझिए, कनेक्शन समझते चलिए। सेक्शन 26 समझना होगा पहले, फिर आगे चलेंगे। सेक्शन 26 क्लियर करना पड़ेगा, फिर आगे चलेंगे। सेक्शन 26 ने कहा कि अगर आप इंस्टीट्यूट करना चाहते हो suit, so you must have a क्या, प्लेंट। आपके पास क्या होना चाहिए, plaint, because every suit shall be instituted at the presentation of a plaint और in such other manner as may be prescribed. बस इतना लिखा गया है।
दूसरी बात कही कि भाई जब कभी भी आप प्लेंट फाइल करोगे तो प्लेंट के साथ आपको एफिडेविट लगाना ही पड़ेगा, एवरी प्लेंट। तो प्लेंट के साथ एफिडेविट क्यों लगाना पड़ेगा? क्योंकि जो प्लेंट में आपने मेमोरियल बातें लिखी हैं, प्लेंट में जो आपने मेमोरी लिखी है, यानी प्लेंट का जो फैक्ट है उसको साबित करने के लिए आपको एविडेंस नहीं लगाना है बल्कि एफिडेविट लगाना है। साबित करने के लिए क्या कह रहा है? प्रूव्ड बाय एफिडेविट। तो एविडेंस हम तो नहीं लगाएंगे, उसको साबित करने के लिए जो चीज़ हम लिख रहे हैं वो एफिडेविट लगाएंगे। यानी हम सिर्फ ये कहते हैं, देखिए इसको बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझिए। It means कि अगर मैंने कहा कि सर दो तारीख को दिन के बारह बजे एक्स वाई जेड नाम के तीन पर्सन मेरे ऑफिस के चैम्बर में आए और मेरे से कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करने के लिए कहा, मैंने कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करने से मना कर दिया, जिसके बाद उन दोनों ने मेरे साथ असॉल्ट किया, जिससे मेरे हाथ की हड्डी टूट गई। अब एफ आई आर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर क्रिमिनल केस नहीं कर रहा हूँ, सिविल केस कर रहा हूँ। क्यों? Because I need compensation for wrong. मेरे साथ जो असॉल्ट हुआ उसके लिए मैं कॉम्पनसेशन मांग रहा हूँ। या दूसरे सेंस में कहिए, मैं दो बजे दोपहर को मैं सो एंड सो के दुकान पर गया था, उसके दुकान पर सो एंड सो चीज़ रखी थी ऊपर, वो मेरे घर मेरे सर पे अचानक से गिर गई, जिससे मेरे सर में गहरी चोट लगी और मेरा इलाज का खर्चा जो है करीब करीब तीन लाख रुपए चला गया। तो तीन लाख रुपए प्लस जो मेरा लॉस होता है फाइनेंशियल, वो सब मुझे एज ए कॉम्पनसेशन चाहिए ही चाहिए। अब वो जो आप लिख करके दे रहे हो ये क्या है? फैक्ट है, तथ्य है। अब ये आप सच बोल रहे हो कि झूठ बोल रहे हो, ये कैसे पता चलेगा? सच में आप गए थे ढाई बजे दिन में, सच में आपका सर फटा था? क्योंकि अभी जैसे अभी जितना हॉट मैटर चल रहा है बिल्किस बानो का, जिन लोगों ने स्टडी करी, हम मैंने भी थोड़ी पढ़ी उसके बारे में, तो बिल्किस बानो केस में जो स्टेट पुलिस थी गुजरात की, उसने तो पूरा क्लोजर रिपोर्ट दे दिया था। उसने सीधा क्लोजर रिपोर्ट में कहा अरे कोई ऐसी घटना घटी ही नहीं, और जो घटी होगी रेप का मैटर, वो रेपिस्ट पता ही नहीं कहाँ है। दूसरा कि डॉक्टर ने भी क्लीन चिट दे दी, डॉक्टर ने भी कहा नहीं नहीं कोई रेप तेप की घटना नहीं घटी है, ये बताइए। बोले कोई मर्डर नहीं हुआ। ये पुलिस का अपना क्लोजर रिपोर्ट है। क्लोजर मतलब क्लोज करके रिपोर्ट बना के दे दिया। और इसमें ग्यारह लोग करीब शायद थे, ग्यारह लोगों को सबको सजा हुई थी, उसमें डॉक्टर भी इंक्लूड है, डॉक्टर भी इंक्लूड है। तो मज़ेदार चीज़ यहाँ पर क्या है कि जो फैक्ट है, देखिए वो तो क्रिमिनल मैटर था, सिविल मैटर में आइए तो जो आप फैक्ट लिख रहे हो कि जी मेरे दो बजे उसकी दुकान पर गया था, मेरा पैर स्लिप कर गया, मेरे सर पे चोट लगी, दिस हुआ दैट हुआ, तो जो आप बातें लिख रहे हो, जो फैक्ट लिख रहे हो, उसको सही है कि गलत है कौन बताएगा? आप ही बताओगे ना। तो भैया बंद जाओ, आप क्या दोगे? एफिडेविट। सो प्लेंट में जो फैक्ट लिखा उसके लिए क्या चाहिए? एफिडेविट। तो ये हो गया मैटर। तो ये सेक्शन 26 कहता है, यानी कि सेक्शन 26 ने क्या कहा कि देखो भैया दो चीजें कहीं कि अगर तुम्हें सूट इंस्टीट्यूट करना है, institution of a suit, institution of a suit, अगर सूट इंस्टीट्यूट करना है तो तुम्हें क्या लाना चाहिए? प्लेंट लाना चाहिए, और प्लेंट के साथ क्या डालना चाहिए? एफिडेविट डालना चाहिए। ये सब सेक्शन वन में कहा, ये सब सेक्शन टू में कहा। सेक्शन कौन सा लग रहा है? सेक्शन ट्वेंटी सिक्स लग रहा है। ओके, यहां तक तो किसी को डाउट नहीं है। अब यही बात अगर आप पढ़ने जाओगे, यही बात, यही प्रोविजन अगर आप ढूंढने जाओगे, कहां ढूंढोगे? Institution of Suits वाली बात, तो सेम बात आपको मिलेगी ऑर्डर फोर के अंदर। मैं आपको ऑर्डर फोर पे ले चलता हूं। देखिए यहाँ पर थोड़ा पेशेंस रखिए, यहाँ आगे ऑर्डर थ्री है, ये रहा आपका, कहाँ आगे ऑर्डर फोर। देखिए same line Institution of Suit, इसमें भी क्या बोला? Every suit shall be instituted by presenting plaint in duplicate to the court. तो क्या बोला? प्लेंट इन डुप्लीकेट, यानी प्लेंट की दो कॉपी चाहिए, ये क्लियर कर रहा है वहां ऑर्डर में। दूसरा कह रहा है such officer as it appoints in this भी आप छोड़िए। Every plaint shall comply with the rules contained order six order seven so far as the applicable, जहां तक लागू होगा। इसके अलावा जो कुछ भी इनको कहना था वो कह दिया इन्होंने। कह दिया रजिस्टर ऑफ Suits में the court shall को, अब ये नंबरिंग होगा, ईयर होगा, वो छोड़ दिया। सो नाउ यहां पर क्लियर कर दिया इन्होंने कि क्या चाहिए, कैसे चाहिए, किस कदर से चाहिए, वो सब यहां पर मेंशन कर दिया ऑर्डर फाइव। तो कहीं कंफ्यूज नहीं करना है, रुक करके थोड़ा सा पीछे से आगे आते हैं। देखिए हम लोगों का जो टॉपिक है, रुकना पहले, हम लोगों का जो टॉपिक है वो क्या है, हम कैसे सिविल सूट फाइल करते हैं, Institution of Suits. जब हम Institution of Suits में जाते हैं तो दो चीजें मिलती हैं, एक मिलता है सेक्शन छब्बीस, दूसरा मिलता है ऑर्डर फोर। कंप्लीट नॉलेज के लिए वन टू ट्वेंटी में जाना पड़ेगा, लेकिन स्पेसिफिक नॉलेज यहां पर दिया गया है। तो सेक्शन बड़ा कि ऑर्डर बड़ा, ये भी क्वेश्चन पूछ दें तो सेक्शन बड़ा कि ऑर्डर बड़ा, which will prevail. अगर ऑर्डर में कोई फॉल्ट हो या सेक्शन में फॉल्ट हो, कौन प्रिवेल करेगा? एनीबॉडी? सेक्शन प्रिवेल करेगा कि ऑर्डर प्रिवेल करेगा? कौन बड़ा होता है दोनों के झगड़े में? नहीं मालूम। सेक्शन प्रिवेल करेगा, ठीक है, always section will prevail. So now the point here is कि सेक्शन ट्वेंटी सिक्स में कहा गया प्लेंट, तो प्लेंट जब तक नहीं समझेंगे तो कुछ नहीं समझेंगे। अब प्लेंट कौन लेके आता है, प्लेंट क्या होता है, वही बात हम लोग डिस्कस कर रहे थे अभी। तो प्लेंट का मैंने मतलब बता दिया कि प्लेंट का मतलब कुछ नहीं होता, प्राइवेट मेमोरियल होता है।
अब ये प्लेंट की जरूरत क्यों पड़ गई? क्योंकि हम यहाँ Institution of Suits में जब जाते हैं तो प्लेंट मिलता है और प्लेंट के लिए आता है पार्टीज टू सूट। प्लेंट में क्या चाहिए? पार्टीज टू सूट भी तो चाहिए ना हमें। पार्टी कौन लिख रहा है, कौन डाल रहा है, तो पार्टीज टू सूट के अंदर ये सारी चीज़ें आती हैं। नाउ पार्टीज में आ गया दो चीज़ें, प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। प्लेंटिफ और डिफेंडेंट, ये यहाँ से यहाँ तक आ गया, मामला खत्म। अब आइए इसी बात को जब हम डिस्कस करते हैं कहाँ पार्टीज टू सूट को ढूंढेंगे तो कहाँ मिलेगा? ऑर्डर वन। अब आइए नीचे, अब आते हैं ऑर्डर वन में। देखिए <clears throat> ऑर्डर वन में आएंगे तो क्या मिलेगा? ऑर्डर टू, ये रहा ऑर्डर वन। ऑर्डर वन में तेरह रूल्स हैं, वन टू थर्टीन। सबसे पहला पॉइंट आया who may be joined as plaintiff. भाई ठीक है, इतना तो समझ में आ गया, parties to plaint, parties to suit, order one. तो सबसे पहले क्या बोल रहे हैं? Who may be joined as plaintiff, किसको हम प्लेंटिफ की तरह ज्वाइंट कर सकते हैं? तो इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं? ज्वाइंट कर रहे हैं, joined, who may be joined as plaintiff. इसको हम लोग बोलते हैं सिंपल लैंग्वेज में joinder of parties. So order one के अंदर there is a provision which is known as joinder of parties. Joinder of parties. तो जॉइंडर ऑफ पार्टीज का जैसे शब्द बोलते हैं, पार्टीज का मतलब हो गया प्लेंटिफ और पार्टीज का मतलब हो गया डिफेंडेंट।